मैं हूं सैयद नूरान और आप देख रहे हैं Indian Media Book आज की News Update. पहली खबर, Karnataka के कोविड 19 के दिन प्रतिदिन बढ़ते हुए केसेस को लेकर सीएम बी एस येदियुरप्पा ने एक मीटिंग आयोजित की है जो मंडे को यानी आज मिनिस्टर्स और ऑफिशियल्स के साथ होगी, जहां वो क्लास वन से लेकर क्लास नाइन के बच्चों के फाइनल एग्जामिनेशंस पर चर्चा करेंगे। इस पर एजुकेशन मिनिस्टर सुरेश कुमार का कहना है कि संडे की शाम पाँच बजे सीएम ने मीटिंग रखी है, जहां वो स्कूल्स को खुले रखने और आने वाले एग्जाम्स को लेकर चर्चा करेंगे, जिससे वो बच्चों की हेल्थ और एजुकेशन को बैलेंस कर सकेंगे। इसी के साथ ही हेल्थ मिनिस्टर के सुधाकर का कहना है कि ये मायने नहीं रखता, क्योंकि इससे पहले ही डिसाइड कर दिया गया था कि क्लास वन से लेकर क्लास नाइन के बच्चों को फाइनल एग्जाम्स नहीं दिए जाएंगे और उन्हें ऐसे ही प्रमोट कर दिया जाएगा। तो मीटिंग में वो इस बात की भी चर्चा करेंगे, जबकि सरकार ने अब तक किसी भी तरह का निर्णय नहीं लिया है, खास करके स्कूल के परीक्षाओं को लेकर। अगली खबर, union home minister Amit Shah ने हाल ही में कहा था कि नरेंद्र मोदी को पीएम के रूप में और बी एस येदियुरप्पा को सीएम के रूप में Karnataka को एक डबल इंजन सरकार मिल चुकी है जो विकास की ओर बढ़ती जा रही है, जबकि बैंगलोर के कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स डिले हो रहे हैं क्योंकि पीएम नरेंद्र मोदी और उनके कैबिनेट मिनिस्टर्स चार स्टेट्स और एक यूनियन टेरिटरी के इलेक्शन कैंपेनिंग में बिजी हैं। कुछ important development projects, sir M Visvesvaraya terminal जो बायपनहल्ली में तैयार हुआ है, लेकिन उसकी इनॉग्रेशन अब तक नहीं की गई है। एस डब्ल्यू आर के ऑफिशियल्स का कहना है कि उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी के ऑफिस में डेट्स के लिए अर्जी डाल दी है, लेकिन क्योंकि वो इलेक्शन कैंपेनिंग में बिजी हैं उनको डेट्स अभी तक नहीं मिल पाए हैं। जो लोग नहीं जानते, मैं बता दूं कि बायपनहल्ली का सर एम विश्वेश्वरैया टर्मिनल एक सेंट्रलाइज्ड एसी टर्मिनल है जो यात्रियों को रेलवे स्टेशन के अंदर एयरपोर्ट का एक्सपीरियंस देगा। इस टर्मिनल का बजट 314 करोड़ में बनाया गया है और इस टर्मिनल के अंदर 50,000 लोगों की कैपेसिटी है। इसी के साथ ही बेंगलोर के most awaited sub urban railways के फाउंडेशन स्टोन लेइंग सेरेमनी यानी नींव रखने की सेरेमनी भी नहीं हुई है, जबकि केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने यूनियन बजट 2021 और 22 में 800 और 850 करोड़ रेस्पेक्टिवली सिर्फ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए दिए थे, लेकिन अभी तक किसी भी तरह का डेवलपमेंट प्रोजेक्ट नहीं शुरू किया गया है। अगली खबर, सैटरडे की रात करीब साढ़े आठ बजे तुरहल्ली फॉरेस्ट रिजर्व में लगी आग बड़ी तेज़ी से फैल रही थी और रात करीब 10 बजे एक डेढ़ घंटे की कोशिश के बाद ऑफिशियल्स और लोकलाइट की मदद से उस आग को बुझाया गया। इसके बाद संडे की दोपहर जब सेव तुरहल्ली फॉरेस्ट के सदस्य सैटरडे की रात को हुए डैमेज को देखने के लिए तुरहल्ली फॉरेस्ट के अंदर गए, तब उन्होंने एक बहुत ही बुरी तरह से जली हुई लाश को देखा, जिसके बाद उन्होंने इमीडिएटली पुलिस को इन्फॉर्म किया, जिसके बाद सीनियर पुलिस ऑफिसर्स और डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस मौके पर पहुंचकर इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। जिसके बाद तलगट्टापुरा पुलिस स्टेशन में एक मर्डर केस को फाइल किया गया। डीसीपी साउथ का कहना है कि उन्हें एक जली हुई लाश मिली जिसमें 90 टू 95% बर्न्स थे। विक्टिम को आइडेंटिफाई नहीं किया गया है अब तक और उन्होंने ये भी कहा कि ये सुसाइड नहीं हो सकता क्योंकि कोई भी इंसान अपने आप को बोरी में बंद कर कर डीजल डालकर जला नहीं सकता, जबकि उन्हें 30 फीट दूर एक डीजल का कैन भी बरामद किया। जिसके बाद तलगट्टापुरा पुलिस स्टेशन में एक मर्डर केस को फाइल किया और इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन जारी है। तो ऐसे ही News Update के लिए आप बने रहिए Indian Media Book के साथ and thank you for watching.